जुआंग जो जिसे आमतौर पर जुआंग जी के नाम से भी जाना जाता है एक प्रभाव शाली चीनी दार्शनिक थे जो युद्धरत राज्यों की अवधी के दौरान चौथी शताब्दी इसा पूर्वे के आसपास रहते थे आईए जानते हैं उनके कुप प्राचीन और अन्मोल विचार किसी के द्वारा गहराई से प्रेम किया जाना ताकत देता है और किसी को गहराई से प्रेम करना साहस देता है कठिन चीज तब करो जब वे आसान हो और महान चीज तब करो जब वे छोटी हो अजारों मील की यात्रा एक कदम के साथ शुरू होती है अगर आप दिशा नहीं बदलते तो शायद आप वही पहुँच जाएंगे जिधर आप बढ़ रहे हैं वह मन जो स्थिर है उसके प्रती पूर्ण ब्रहमांड समर्पित हो जाता है जब तुम उससे संतुष्ट हो जाते हो जो तुम हो और खुद की न किसी से तुलना करते हो न प्रतिसपर्धा करते हो तब सब लोग तुम्हारा सम्मान करते हैं शब्दों में दयालुता आत्म विश्वास पैदा करती है सोच में दयालुता गूरता लाती है देने में दयालुता प्रेम पैदा करती है अजारों मील की यात्रा एक कदम के साथ शुरू होती है मेरे पास सिखाने के लिए बस तीन बाते हैं सादगी, धैर्यक, दया ये तीनों आपका सबसे बड़ा ख़जाना है एक अच्छे यात्री की कोई तय योजना नहीं होती और वह पहुँचने पर आमादा नहीं होता मौन महान शक्ती का सुरूत है रहने में जमीन के निकट रहे सोचने में सरलता रखे जगडे में निश्पक्ष एवं उदार रहे शाशन में नियंतरण रखने की कोशिश ना करें काम में वो करें जिसमें आनंद आए परिवार में पूरी तरह से उपस्थित रहे आत्मा का संगीत ब्रहमांड द्वारा सुना जा सकता है दूसरों को जानना ज्यान है स्वयं को जानना आत्म ज्यान है दूसरों पर काबू करना ताकत है खुद पर काबू करना असली ताकत है जीवन और मृत्यू एक ही धागा है अलग-अलग ओर से देखी गई एक ही रेखा जब मैं उसे जाने देता हूँ जो मैं हूँ मैं वो बन जाता हूँ जो मैं हो सकता हूँ जो तुम्हारे पास है उससे संतुष्ट रहो चीजे जैसी हैं उसने आनंदित रहो जब तुम इस बात का एहसास कर लेते हो कि किसी भी चीज की कमी नहीं है पूरी दुनिया तुम्हारी हो जाती है